जय हिंद। Digital scouting में आपका स्वागत है। आज हम स्काउट गाइड कोटा रिक्रूटमेंट 2023-24 के तहत जो वैकेंसी निकली है उससे जुड़ी महत्वपूर्ण जानकारी हम लोग प्राप्त कर रहे हैं। जैसा कि आप सभी को मालूम है, स्काउट गाइड कोटा 2023-24 के तहत अभी तक 4 जून की वैकेंसी आ चुकी है, जिसमें कि पहली वैकेंसी थी एस सी सी आर रेलवे की तरफ से, दूसरी वैकेंसी थी एन ई आर की तरफ से और तीसरी वैकेंसी थी सेंट्रल रेलवे की तरफ से, और जो चौथी वैकेंसी आई है वो है West Central Railway WCR की तरफ से। तो आज हम इस वीडियो में West Central Railway WCR की तरफ से जो स्काउट गाइड कोटा रिक्रूटमेंट के तहत वैकेंसी निकली है उससे जुड़ी कुछ हम लोग महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त कर रहे हैं। तो आप सभी इस वीडियो के अंत तक बने रहे और अगर आपको यह वीडियो पसंद आती है तो आप सभी चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को जरूर दबा दें ताकि हमारे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलता रहे। तो स्काउट गाइड कोटा रिक्रूटमेंट 2023-24 के तहत पश्चिम मध्य रेलवे यानी वेस्ट सेंट्रल रेलवे की तरफ से जो वैकेंसी निकली है उसके लिए कौन-कौन आवेदन कर सकता है, आवेदन की प्रक्रिया किस प्रकार होगी, ऑनलाइन होगी या ऑफलाइन होगी, WCR की तरफ से कितने पदों पर वैकेंसी निकली है, ग्रुप सी के कितने पदों पर वैकेंसी निकली है, ग्रुप डी के कितने पदों पर वैकेंसी निकली है, इसके लिए क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए, उम्र सीमा क्या होनी चाहिए, ऑनलाइन प्रोसेस क्या है, इन सभी की जानकारी हम लोग इस वीडियो में प्राप्त कर रहे हैं। तो चलिए वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं और जानकारी प्राप्त करते हैं WCR की तरफ से जो वैकेंसी निकली है उससे जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। तो जैसा कि आप सभी को आपके मोबाइल स्क्रीन पर दिख रहा होगा, railway recruitment cell West Central Railway recruitment against scouts and guides quota in West Central Railway for the year 2023-24, employment notification number four oblique two thousand twenty three scouts and guides quota dated 5/10/2023। तो सबसे पहले हम जानते हैं तो इस स्काउट गाइड कोटा रिक्रूटमेंट WCR की तरफ से जो वैकेंसी निकली है उसके लिए उन्होंने आवेदन की क्या प्रक्रिया रखी है। तो यह तो आपको यह बता देते हैं कि WCR में आवेदन के लिए आपको ऑनलाइन आवेदन करनी है, यानी आप इसके लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भर के सबमिट करना है, जिसका ओपनिंग डेट है ऑनलाइन एप्लीकेशन के लिए वो है 7/10/2023, यानी 7 अक्टूबर 2023 को इसका ऑनलाइन इसका ऑनलाइन आवेदन के लिए प्रक्रिया शुरू होगी और इसकी जो क्लोजिंग डेट है यानी अंतिम तिथि है वो है 6/11/2023, यानी 6 नवंबर 2023 तक आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। अब जानते हैं हम लोग ग्रुप सी के कितने पदों और ग्रुप डी के कितने पदों पर वैकेंसी निकली है।
तो जैसा कि आपको दिख रहा है, ग्रुप सी के दो पदों पर वैकेंसी निकली है और ग्रुप डी के छः पदों पर वैकेंसी निकली है, जिसके लिए जबलपुर डिवीज़न के लिए दो, भोपाल के लिए दो और कोटा डिवीज़न के लिए दो वैकेंसी निकली है। टोटल छः वैकेंसी ग्रुप डी के पोस्ट के लिए निकली है। अब जानते हैं हम लोग इसके क्वालिफिकेशन के बारे में कि एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए और स्काउटिंग गाइडिंग क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए। तो सबसे पहले बात करते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन लेवल टू के बारे में, यानी ग्रुप सी के बारे में। तो ट्वेल्व और its requirement examination will not less than fifty percent marks in the agreed from a recognise board, यानी आप ट्वेल्व क्वालिफाई होने चाहिए किसी भी रिकॉग्नाइज बोर्ड से और आपका फिफ्टी परसेंट मार्क्स से कम नहीं होना चाहिए। या तो आप tenth pass plus course completed एक अप्रेंटिसशिप सर्टिफिकेट और ITI approved by NCVT and SCVT for technical grade three in level two of pay matrix of seven CPC, यानी आप टेंथ क्वालिफाई है, साथ ही साथ आपने अप्रेंटिसशिप का कोर्स कंप्लीट कर लिया है या आईटीआई का कोर्स आपने कंप्लीट कर लिया है तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। उसके बाद है लेवल वन यानी ग्रुप डी के लिए, तो टेंथ पास या आईटीआई इक्विपमेंट या national apprenticeship certificate NSC granted by NCVT. Tenth pass हो या तो आपने आईटीआई कंप्लीट कर रखा हो या आप नेशनल अप्रेंटिसशिप सर्टिफिकेट का कोर्स कर रखा हो। उसके बाद बात करते हैं हम लोग स्काउटिंग गाइडिंग क्वालिफिकेशन के बारे में। तो जो स्काउटिंग गाइडिंग क्वालिफिकेशन है वो लेवल टू और लेवल वन के लिए दोनों सेम होती है, यानी दोनों के लिए योग्यता बराबर होती है। A president scout guide rover ranger और Himalaya wood badge S W B holder in any section. तो इसके लिए जो आवेदन कर सकता है वो प्रेसिडेंट स्काउट यानी राष्ट्रपति पुरस्कार स्काउट गाइड रोवर रेंजर या Himalaya wood badge S W B holder इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद should have been an active member of scout organisation for the last five year. अपने स्काउट ऑर्गेनाइजेशन में लास्ट फाइव ईयर से एक्टिव सदस्य यानी सक्रिय सदस्य के रूप में कार्य किया हो। उसके बाद इसका जो एक्टिवनेस सर्टिफिकेट होता है वो इस नोटिफिकेशन में दिया गया है, जिसको आप सही भर करके उसको पूरा कंप्लीट करके आपको सबमिट भी करना होता है। नेक्स्ट है should have attend two event at national level या all India railway level and two event at state level as per annexure B, यानी आपके पास नेशनल लेवल का दो सर्टिफिकेट या ऑल इंडिया रेलवे का दो सर्टिफिकेट आपके पास होनी चाहिए और स्टेट लेवल का कम से कम आपके पास दो सर्टिफिकेट होनी चाहिए, तभी आप इस फॉर्म के लिए आवेदन कर सकते हैं। यानी अगर आप राष्ट्रपति पुरस्कार उत्तीर्ण हैं या आपने हिमालय वुड बैच कोर्स कर रखा है, लेकिन अगर आपके पास नेशनल लेवल का दो सर्टिफिकेट और स्टेट लेवल का दो सर्टिफिकेट नहीं है तो आप इस फॉर्म के लिए अप्लाई नहीं कर सकते हैं।
उसके बाद बात करते हैं हम लोग उम्र सीमा के बारे में। तो उम्र सीमा जो है वो लेवल टू के लिए 18 से 30 वर्ष है और लेवल वन के लिए 18 से 33 वर्ष है। बाकी इसमें कैटेगरी वाइज एज रिलैक्सेशन दी जाती है। उसके बाद जानते हैं हम लोग how to apply and make online fee payment, यानी इसके लिए हम किस प्रकार आवेदन कर सकते हैं। तो इसमें दिया गया visit the website of W C R W W W dot W C R dot Indian railways dot G O V dot in, यानी डब्ल्यू सी आर की जो वेबसाइट है सबसे पहले हम उसको विजिट करना है। Then the path is a follow about us recruitment, railway recruitment cell, scouts and guides notification, notification for scouts and guide recruitment 2023-24 या click on notification for scout and guide quota recruitment 2023-24, link present and important information of home page. यानी आपको डब्ल्यू सी आर की वेबसाइट पर सारी जानकारी, नोटिफिकेशन से लेकर ऑनलाइन की सारी जानकारी आपको वहाँ पे मिल जाएगी, आप आराम से अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद आपको click on new registration for registration number, यानी इसके लिए आवेदन करने से पहले आपको अपना रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। उसके लिए आपको न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको लॉगिन के लिए रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड दी जाएगी। Fill up details and upload the photograph, sign, document, educational qualification, certificate of proof of date of birth, scout and guide qualification, card certificate ETC आपको यहाँ पे अपलोड करनी है। उसके बाद click on examination fee, search railway recruitment cell West Central Railway Jabalpur in search bar and select it. Select payment category and enter all the required information and click on next. Verify the payment details on click on next. यानी जो इसका ऑनलाइन प्रक्रिया है, किस प्रकार हम इसके लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं और किस तरह इसके लिए और किस प्रकार आप लोग पेमेंट जो है वो सही तरीके से कर सकते हैं, और इसकी जानकारी भी हम लोग अगले वीडियो में अच्छे तरीके से प्राप्त करेंगे, ताकि हम किस प्रकार इस फॉर्म को भरें ताकि हमारा फॉर्म रिजेक्ट ना हो। उसके बाद क्या क्या डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करनी है इसके लिए सारी जानकारी इस नोटिफिकेशन में दी गई है। इस नोटिफिकेशन का लिंक मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, आप वहाँ से इसको आप डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद बात करते हैं हम लोग एग्जामिनेशन फीस के बारे में, यानी इस फॉर्म को भरते समय आपको कितने रुपए का पेमेंट करना होता है। तो एग्जामिनेशन फीस जो है वो पाँच सौ रुपये आपको पेमेंट करना पड़ता है, जिसमें कि चार सौ रुपया रेलवे की तरफ से रिफंड कर दी जाती है अगर आप रिटन एग्जाम में अपीयर होते हैं तो। उसके बाद अगर जो आप S C S T, ex serviceman, P W D candidate, womens, minority, E B C classes से आते हैं तो आपको पेमेंट आपको दो सौ पचास रुपया करना होता है, यानी ढाई सौ रुपये में, यानी ढाई सौ रुपये का आपको ऑनलाइन पेमेंट करना होता है इस फॉर्म को आवेदन करते समय।
उसके बाद रिक्रूटमेंट प्रोसेस के बारे में हम लोग पिछले वीडियो में जानकारी अच्छे से प्राप्त कर चुके हैं। उस वीडियो का लिंक मैं ऊपर आई बटन और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स दोनों जगह दे दिया हूँ, आप वहाँ से जानकारी प्राप्त कर सकते हैं कि इसका रिटन टेस्ट किस प्रकार से होता है, इसका सिलेबस क्या होता है, इसमें ऐसे किस प्रकार के होते हैं, और दूसरा जो है मार्क्स और सर्टिफिकेट का जो एग्ज़ाम होता है वो कितने अंक का होता है तथा सर्टिफिकेट पर किस अंक किस प्रकार अंक दिए जाते हैं, उसकी जानकारी हम लोग पिछले वीडियो में डिटेल से प्राप्त कर चुके हैं। तो आप सभी हमारे इस वीडियो को ज़रूर देखें और इसकी जानकारी प्राप्त कर लें। तो ये थी West Central Railway जबलपुर की तरफ से स्काउट गाइड कोटा रिक्रूटमेंट 2023-24 के तहत जो वैकेंसी निकली है उससे जुड़ी महत्वपूर्ण जानकारी। हमें उम्मीद है आपको जानकारी काफ़ी पसंद आई होगी। ऐसे ही अन्य जानकारी के लिए आप सभी चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को जरूर दबा दें। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए।